ये है KRISHI DARSHAN.
किसान भाइयों नमस्कार। भारत सरकार के कृषि मंत्रालय के कार्यक्रम कृषि दर्शन में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ कार्यक्रम में आज गौरव शर्मा। किसान साथियों, जैसा कि आप और हम सभी जानते हैं कि विश्व में मशरूम की खेती हजारों वर्षों से की जा रही है, लेकिन पिछले कुछ अगर सालों की बात करें तो भारतीय बाजार में मशरूम की मांग बढ़ती ही जा रही है और इस बढ़ती हुई मांग को देखते हुए हमारे बहुत सारे किसान भाई बहन मशरूम की खेती की ओर अपना रुझान दिखा रहे हैं। तो आज कार्यक्रम कृषि दर्शन के माध्यम से हम आपको लेकर चलेंगे महाराणा प्रताप कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय उदयपुर में और बताएंगे आपको वहां स्थित मशरूम उत्पादन इकाई की गतिविधियों के बारे में और लेंगे जानकारी। लेकिन आइए उससे पहले कार्यक्रम में देखते हैं हमारा पहला सेगमेंट खबरें खेती की।
किसान भाइयों नमस्कार। खबरें खेती की में आप सभी किसान साथियों का स्वागत है। आइए सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की खास खबरों पर। एनीकट और नहर विकास कार्यों से मजबूत होगी सिंचाई व्यवस्था, फसलों की अब सैटेलाइट से होगी मैपिंग। इफ्को किसानों के लिए कृषि ड्रोन खरीदेगा और किसान भाई उन्नत तकनीक से करें मूंगफली के बीज का उत्पादन। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने एनीकट और नहर विकास कार्यों की मजबूती के लिए 33 करोड़ 3 लाख रुपए की राशि स्वीकृत की है। इससे सिंचाई व्यवस्था को मजबूत करने के लिए छह विकास कार्य करवाए जाएंगे। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने एनीकट और नहर विकास कार्यों की मजबूती के लिए 33 करोड़ 3 लाख रुपए की राशि स्वीकृत की है। इससे सिंचाई व्यवस्था मजबूत करने के लिए छह विकास कार्य करवाए जाएंगे। राज्य सरकार प्रदेश में उत्कृष्ट सिंचाई सुविधाएं विकसित करने के लिए महत्वपूर्ण निर्णय ले रही है। इसी क्रम में मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत ने प्रदेश में एनीकट और नहरों के निर्माण और विकास कार्यों के लिए 33 करोड़ 3 लाख रुपए के वित्तीय प्रस्ताव की स्वीकृति दी है। इस धनराशि से सवाई माधोपुर जिले के ओलवाड़ा, करौली जिले के कोसोलाव और जहाज नाला तथा जयपुर जिले के बड़ा नाला, भानपुरा, माधोराजपुरा और अचलपुरा में एनीकट का निर्माण होगा। साथ ही जयपुर जिले के चाकसू में चौरिया एनीकट मरम्मत और धौलपुर जिले के सरमथुरा में नहर विकास और विस्तार कार्य करवाए जाएंगे। मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत की स्वीकृति से इन क्षेत्रों में पेयजल और सिंचाई हेतु पर्याप्त जल उपलब्ध हो सकेगा। उल्लेखनीय है कि श्री अशोक गहलोत द्वारा बजट 2023-24 में इस संबंध में घोषणा की गई थी।
देश में अब फसलों की मैपिंग सैटेलाइट के माध्यम से होगी। इससे सबसे बड़ा फायदा यह होगा कि आपदा का पता पहले से ही लग जाएगा। देश में गेहूं, धान सहित 10 फसलों की मैपिंग का कार्य सैटेलाइट के माध्यम से किया जाएगा। इससे देश में होने वाले कृषि उत्पादन, फसलों का रकबा, प्राकृतिक आपदा की आशंका, मिट्टी की गुणवत्ता आदि का रियल टाइम पूर्वानुमान लगाया जा सकेगा। अब तक यह जानकारी जिलावार भौतिक रूप से जुटाई जा रही है। कृषि मंत्रालय के अधिकारियों का कहना है कि राष्ट्रीय फसल पूर्वानुमान केंद्र इसरो के साथ मिलकर इसे तैयार कर रहे हैं। गेहूं, धान, दलहन, सरसों, ज्वार, कपास, अरहर और गन्ना सहित 10 फसलों की सैटेलाइट मैपिंग करने की तैयारी है। चरणबद्ध तरीके से अन्य फसलों की भी इस तरह की मैपिंग की जाएगी। इससे देश के कृषि क्षेत्र और किसानों को बड़ा लाभ होगा। किसानों की सबसे बड़ी संस्था इफ्को ढाई हजार कृषि ड्रोन खरीदेगा। इसका उपयोग देश भर में नैनो उर्वरकों के इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए किया जाएगा। किसानों की सबसे बड़ी सहकारी संस्था इफ्को ढाई हजार कृषि ड्रोन खरीदेगा। इनका उपयोग देश भर में नैनो उर्वरकों के इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए किया जाएगा। इसके लिए 5000 ग्रामीण उद्यमियों को प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। इफ्को पहले ही अपने उत्पादों नैनो यूरिया और नैनो डीएपी के चरणबद्ध तरीके से छिड़काव के लिए ड्रोन खरीद के समझौते पर हस्ताक्षर कर चुका है। ड्रोन के साथ साथ सहकारी समिति किसानों के खेतों तक इन्हें ले जाने के लिए 2500 इलेक्ट्रिक तिपहिया भी खरीदेगी। ऐसा अनुमान है कि एक कृषि ड्रोन प्रतिदिन 20 एकड़ क्षेत्र में इफ्को नैनो उर्वरक और अन्य कृषि रसायनों का छिड़काव करने में सक्षम होगा। गौरतलब है कि इफ्को किसानों की अपनी सहकारी संस्था है और सहकारी क्षेत्र की दुनिया की सबसे बड़ी खाद उत्पादक संस्था है। इफ्को द्वारा किसानों के हित में नित नए प्रयोग किए जाते हैं। अब इफ्को ने किसानों के लिए नैनो यूरिया और नैनो डीएपी तैयार किए हैं। किसान भाई अपने खेत में उन्नत तकनीक से मूंगफली के बीज का उत्पादन कर सकते हैं। इसके लिए ऐसे खेत का चुनाव किया जाना चाहिए जिसमें दो से तीन साल तक मूंगफली की बुवाई नहीं की गई हो। किसान भाई अपने खेत में मूंगफली के उन्नत बीज तैयार कर सकते हैं। इसके लिए ऐसे खेत का चयन किया जाए जहां पिछले दो तीन साल में मूंगफली की बुवाई नहीं की गई है। खेत में चारों तरफ 15 से 20 मीटर तक मूंगफली की फसल नहीं होनी चाहिए।
बीज उत्पादन के लिए सभी आवश्यक कृषि क्रियाएँ जैसे खेत की तैयारी, बुवाई के लिए उन्नत किस्म का बीज, उन्नत विधि द्वारा बुवाई, खाद और उर्वरकों का संतुलित प्रयोग, खरपतवारों और कीड़ों बीमारियों पर नियंत्रण जरूरी है। अवांछनीय पौधों को फूल आने से पहले और कटाई से पहले ही हटा देना चाहिए। फसल तैयार हो जाने पर अच्छी तरह दाने निकालकर नमी की मात्रा 8 से 10 प्रतिशत से अधिक नहीं रहनी चाहिए। फिर उन्हें उपचारित करके बोरों में सुरक्षित रखना चाहिए। इस प्रकार अगले वर्ष इन बीजों को बुवाई में काम लिया जा सकता है। किसान भाइयों, खबरें खेती की मैं आज इतना ही। आप देखते रहिए KRISHI DARSHAN. नमस्कार।
किसान साथियों, कार्यक्रम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज कार्यक्रम में हम बात कर रहे हैं महाराणा प्रताप कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय उदयपुर में स्थित मशरूम उत्पादन इकाई के बारे में कि वहाँ पर मशरूम की खेती के लिए कौन-कौन सी गतिविधियाँ चलाई जा रही हैं जिससे मशरूम की खेती को और आगे बढ़ाया जा सके और हमारे किसान भाई-बहन मशरूम की खेती करके अपनी आमदनी में इजाफा कर सके। तो आज कार्यक्रम KRISHI DARSHAN के माध्यम से हम आपको लेकर चलेंगे उदयपुर में स्थित महाराणा प्रताप कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय और लेंगे वहाँ पर स्थित मशरूम उत्पादन इकाई के बारे में जानकारी।
मैं डॉक्टर नारायण लाल मीना, परियोजना अधिकारी, अखिल भारतीय समन्वित मशरूम परियोजना उदयपुर, आपका स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। हाँ, हमारे अखिल भारतीय मशरूम परियोजना के तहत में उदयपुर सेंटर के अंदर हम जो मशरूम से संबंधित जो भी रिसर्च कार्य हम कर रहे हैं, जो हमारा अल्टीमेटली टारगेट है किसान तक हम किसान के अंदर आय को हम डबल कैसे करें, उसकी इनकम को कैसे बढ़ाएँ, उस हिसाब से हम रिसर्च कार्य कर रहे हैं। Government of Rajasthan, government of India हम की सहायता से हम हमारा सेंटर संचालित हो रहा है। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा क्योंकि हमारा जो कल्चर है डायरेक्टरेट ऑफ मशरूम रिसर्च अपने सोलन से हमको कल्चर मिलता है, जो ये कल्चर है तो यहाँ आकर के हम इसको सब कल्चरिंग करते हैं। सब कल्चरिंग करने के बाद में इस कल्चर को हम आ, मशरूम के बीज बनाने के लिए ये एक मास्टर स्पान क्या है, गेहूं के दाना है, गेहूं के दाने के बीज के ऊपर हम इसको कल्चर को इसमें मिलाते हैं, तो ये हमारा मास्टर स्पान कहलाता है। इसके बाद में हम इसी स्पान से हम कॉमर्शियल स्पान बनाते हैं, जो कॉमर्शियल बीज किसानों को हम जो डिस्ट्रीब्यूट करते हैं वो बीज हम मास्टर स्पान से इसमें तैयार करते हैं। तो ये हमारा कॉमर्शियल स्पान है, तो किसानों को हम आज सौ रुपये किलो में हम इसको प्रोवाइड करते हैं। और इसके बाद में आधा किलो का जो मास्टर ये अपना कमर्शियल स्पान है, इसके अंदर हम कम से कम आज आप चार से पाँच बैग के अंदर हम एक से तीन परसेंट के हिसाब से वेट बाई वेट के हिसाब से हम मिलाते हैं उसके अंदर गेहूं के वीट स्ट्रो के अंदर, और फिर हम उसके बिजाई करते हैं।
ये प्लास्टिक ड्रम है जिसके अंदर हम गेहूँ का जो भूसा होता है, उस भूसे को 100 लीटर पानी के अंदर डाल के, ये 200 लीटर का है तो 100 लीटर पानी डाल डाल के भूसे आधा, आधे तक भूसा भर देते हैं, फिर पानी भर देते हैं। इसके बाद में हम क्या है, दो तरीके से इसको ट्रीट करते हैं। केमिकल ट्रीटमेंट एक रासायनिक उपचार होता है और एक होता है गर्म जल उपचार होता है। तो ऑर्गेनिक के लिए हम क्या है कि हॉट वाटर ट्रीटमेंट देते हैं और रासायनिक उपचार के लिए हमारे पास फॉर्मलिन है, 300 सौ एम एल फॉर्मलिन है, नुवान है, बाविस्टीन है, इसमें डाल देते हैं। डालने के बाद में भूसे बढ़ने के बाद में इसको टाइट कर देते हैं, इसको बंद कर देते हैं चौबीस घंटे के लिए। और इसके बाद में ये क्या पूरा स्लैब दूसरे दिन हम निकालते हैं इसको भूसे को और इस तरीके से पानी को इसमें डाल के और पानी पानी नीचे निकल जाता है। इसके बाद में जब हम इसको चेक करते हैं भूसे को, तो जब वो उसमें मुट्ठी के अंदर हम दबाते हैं, पानी नहीं निकलता, इसका मतलब वो बिजाई लायक तैयार है, भूसा स्ट्रो तैयार हो गया। तो इसके बाद में हम बिजाई करते हैं इसके ऊपर। जो वीट स्ट्रॉ था, जो स्लाइस वीट वीट स्ट्रॉ था, गेहूँ का भूसा था, तो उसको हमने सबसे पहले तोला, डेढ़ से दो किलो एक थैली के लिए हमने तोला। फिर उसमें एक से तीन परसेंट हमने जो मशरूम का बीज था उसके अंदर हमने उसको डिफरेंट लेयर में दो तीन लेयर बनाते हैं, उसके ऊपर हमने उसको डाल दिया। डालने के बाद में फिर ऊपर से हमने थैली को रबर बैंड से पैक कर दिया। अब ये क्या है, जो अंदर बीज था, उस मशरूम का बीज था, वो धीरे धीरे पूरे इस भूसे के ऊपर इसका कवर एक, एक तरह से कवर कर लेता है। इसको बोलते हैं स्पान रन बोलते हैं। ये इस तरीके से ये पूरा स्पान रन चल रहा है और ये स्पान रन कंप्लीट इसको डालने के बाद में कम से कम पंद्रह दिन में ये स्पान रन पूरा कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद में सर ये स्पान रन के बाद में हम क्या करते हैं, हम रबर बैंड खोल लेते हैं, थैली को ऊपर से मुंह खोल देते हैं। खोलने के बाद में हम क्या कैसिंग मटेरियल होता है, ये गोबर की खाद और कोकोपीट दोनों मिला करके इसको फॉर्मलिन से ट्रीट करते हैं, हम उसको मतलब स्लाइस करते हैं। इसके बाद में इसके ऊपर बिछा देते हैं, तो एक इंच की लेयर हम बिछा देते हैं। और ये इस प्रकार से कैसिंग लगाने के बाद में 10 से 12 दिनों के अंदर ये फ्रूट बॉडी धीरे धीरे पिन हेड के रूप में बाहर निकलती है। और ये एक तरह से सफ़ेद है, दूध की तरह है, इसलिए इसको दूध छाता मशरूम बोलते हैं। और ये ए, एक सौ किलो कंपोस्ट में ये कम से कम 80 से लगा करके 120 किलो तक ये उत्पादन देती है। का बायोलॉजिकल एफिशिएंसी भी बहुत अच्छी होती है और किसान के उगाने के लिए उसको अच्छा पैसा इससे मिल जाता है और किसानों के लिए।
तो है, इस पीस स्ट्रो को हम इस टनल में डाल करके इसको स्लाइस करने का काम करता है ताकि जितने भी हानिकारक जो जीवाणु हैं, माइक्रोब्स होते हैं, वो मर जाते हैं और वो जो ये स्ट्रो है वो फ्री फ्रॉम माइक्रोब्स हो जाता है, माइक्रोब्स रहित हो जाता है। इसके बाद में हम कंपोस्ट तैयार करते हैं। इसी से कंपोस्ट तैयार कंपोस्ट तैयार करने के बाद में फिर हम बिजाई के लिए हम अंदर क्रॉपिंग रूम में ले जाते हैं उसको स्पानरन के लिए। हमने कंपोस्ट में बिजाई करी। बिजाई इसमें भी एक से तीन परसेंट हम बिजाई इसे कंपोस्ट के वेट के वेट बाई वेट के आधार पे हम लेते हैं। बिजाई करने के बाद में हम इसको थैली को पैक कर देते हैं। पैक करने के बाद में पूरा जब ये थैली सफ़ेद हो जाती है, स्पांदरन पूरा कंप्लीट हो जाता है। कंप्लीट होने के बाद में हम इसके ऊपर कैसिंग एक से डेढ़ इंच की कैसिंग मतलब मिलाते हैं और उस कैसिंग के बाद में 10 से 12 दिन के बाद में ये मशरूम की छोटी छोटी फ्रूट बॉडी बाहर निकल आती है। जनरली ये मशरूम सर्दी में उगाई जाती है, लेकिन हमने यहाँ क्या है एक्सपेरिमेंट के रूप में हमने क्या है कंट्रोल कंडीशन के अंदर इसको इस टाइम हमने इसको ग्रो कर रखी है, ताकि क्या है कि हम किसान को भी दिखा सके कि भाई ये कंट्रोल कंडीशन में भी उग सकती है। इसके लिए टेम्परेचर 18 से 20 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए हमको एसी की ज़रूरत पड़ती है। तो हमने ये कंट्रोल कंडीशन में इसको उगा रखी है और इसका जो प्रोडक्शन है 100 किलो कंपोस्ट में 18 से 20 किलो आ, हमको यील्ड मिलती है इसकी। ये पोटाबेला जिसको ब्राउन बटन बोलते हैं, हमारे प्रताप पोटाबेला के नाम से नई किस्म हमारे पूर्व परियोजना अधिकारी प्रोफेसर एस एस शर्मा जो अधिष्ठाता है, इन्होंने डेवलप करी है। जो आ, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि ये काफ़ी इसका मेडिसिनल वैल्यू है, एंटी कैंसर है, एंटीऑक्सीडेंट है और कई प्रकार का इसका मेडिसिनल वैल्यू है, इसलिए हमारे सेंटर ने इसको डेवलप करी है। अब हम ये थोड़ा इनिशियल स्टेज पे हैं, अब धीरे धीरे इसको हम कॉमर्शियल स्टेज में अब जाएंगे। तो हमने अभी कंट्रोल कंडीशन के अंदर इसको उगा रखी है। ये विधि, इसकी विधि सेम है क्योंकि वो वाइट बटन थी, ये एक ब्राउन बटन है, और लेकिन कुछ इसके अंदर क्या है केमिकल्स की एंटी कैंसर है, एंटी बैक्टीरियल है, एंटी वायरल है और एंटी फंगल है, कई सारी प्रॉपर्टीज मशरूम के अंदर पाई जाती है। और इसकी कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा होती है क्योंकि थोड़ा सा इसका मेडिसिनल वैल्यू है, इसके कारण इसकी कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा होती है। ये मार्केट में तीन सौ रुपये तक लोग देते हैं, लेकिन अभी हमने क्या है हमारी जो रेट है वो लगभग एक सौ डेढ़ सौ रुपये ही है। अभी हम इनिशियल स्टेज के ऊपर हैं और भी इसके ऊपर हमारा रिसर्च चल रही है और जब भी हमको वो और अच्छी सफलता मिलेगी तो हम इसको लार्ज स्केल के ऊपर हम इसको पॉपुलराइज करेंगे।
ये हमारा मशरूम का सेल पॉइंट है, जहाँ से हम छोटे छोटे 200 ग्राम के पैकेट बना करके और मशरूम को पैक करके और अपने जो भी कस्टमर आते हैं उनको हम बेचते हैं। तो ये प्रताप पोटाबेला के नाम से जो नई वैरायटी है उसका पैकेट है, जो ये हम अभी तीस रुपये का 200 ग्राम दे रहे हैं। ये हमारा वाइट बटन मशरूम का पैकेट है, जो हम ये भी इसी रेट में देते हैं, तीस रुपये किलो, सॉरी तीस रुपये सौ दो सौ ग्राम। और ये हमारी है मिल्की मशरूम, दुख छाता मशरूम बोलते हैं, ये एक सौ बीस रुपये किलो में हम वो बेचते हैं। जो भी है कस्टमर का आधा किलो पैक माँगता है तो आधा किलो का बना के दे देते हैं। जनरली ढाई सौ ग्राम का पैक हम बना के रखते हैं। और ये जितने जो भी है मशरूम हमारे पास में हम प्रोसेस भी करते हैं, चिप्स बनाते हैं, बिस्किट बनाते हैं, पाउडर बनाते हैं और इसको प्रिजर्व भी करते हैं। जो जो, जो जंगल में जो भी एडिबल मिलती है उसको ला करके ड्राई प्रिजर्व करके हम रखते हैं एक तरह से। तो जब भी किसी को खानी होती है तो उसको वापस पानी में डाल करके और उसको गीली करने के बाद वापस वो आकार ले लेती है और सब्जी बना करके खाता है। तो इस प्रकार से हमारा ये ड्राई प्रिजर्वेशन का मटेरियल है। और ये सब कुछ पूर्व परियोजना अधिकारी हमारे डॉक्टर श्याम सुंदर शर्मा जी और डॉक्टर अनिला दोषी मैडम जो पूरे थे, उनके अथक प्रयास से ये मशरूम परियोजना आज यहाँ तक इस मुकाम तक पहुँची है।
किसान भाइयों, हम आशा करते हैं कि आज का कार्यक्रम आपको पसंद आया होगा और कार्यक्रम में दी हुई जानकारी का आप भरपूर लाभ लेंगे। किसान साथियों, अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं या कार्यक्रम के प्रति हैं आपके कोई सुझाव, तो आप पत्रों के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं। हमारा पता है KRISHI DARSHAN, DD RAJASTHAN, दूरदर्शन केंद्र, जयपुर। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है KRISHI DARSHAN Jaipur at the rate Gmail dot com. आज के लिए कार्यक्रम कृषि दर्शन में सिर्फ इतना ही। कल फिर मुलाकात होगी खेती किसानी की कुछ नई जानकारी और नई बातों के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।